पुलिस ने लाल चौंगतों तक्रीवन तेन किलोमेटर दूर रामबाग विखे वुदवार नू एक संखे मुकाबले विच दैश्टगर्दी जथेवंदी टी आरेफ दे एक एरिया कमांडर महरान नू उजदे दो साथियां समेत मार दित है महरान ने पिछले महिने स्कूल दे आहाटेज अपने साथियां दे नाल मिलके एक महला से दियापका दे हत्या कर दी ती सी इस दोनान महरान दी मौत दे खवर फैल दें ही शहर दे वकवक हिसें विच तना फैल गया आतवादियां दे मारे जानतों बाद मुकावले वाली थांते कुछी लोकाने पड़ काउनारे भी लगाए ने सी श्रेणिन दे आतवादी वेच सुची बद महरान दा पूरा ना महरान यासिन शाला आया आते ओ डाउन टाउन दे कनीम जार जमालता इलाके दा रहन वले पंजलाख दा इनामी महरान इस साल अठारा में नू आतवादी बन गया सी ओ लशक्रे तोईवादे हिट स्क्वैड टी आरफ दा एरिया कमांडर सी उसनू उस दे डिप्टी दुआरा टी आरफ अपरेशनल चीफ कमांडर अबास शेख नू सौंपया गया सी जिस स्थांते महरान मारे गया सी अते जिते अबास मारे गया सी दोमा मुठफेड वाले थामा विचकार तकरीवन एक किलोमेटर दी दूरी है टियरा विच शामल होन तो पहला महरान गुजर गैंग विच वी शामल सी जो की डाउन टाउन विच कम करदे अखोती स्थानक गुंडियां दा एक गैंग सी महरान ने अपने तेन साथियां दे नाल मिलके 7 अक्तूबर नू संगम ईदगा स्थित सरकारी स्कूल च दो गैर मुसलिम अध्यापकां सुपिंदर कौर अते दीपक चांद दी हत्या कारदी थी सी इस वारदात नू अंजाम देना आतवादियां चे एक विदेशी आतवादी वी शामल सी पुलिस नू दो अध्यापकां दे कतल दी जांच दोरान महरान बारे बता लगै पुलिस शेहर विच स्तीत उस दे सारे संभावी टिकानें ते लगातार चापे मारी कारी है उस देनल जुडे सारे शक्की दोस्तां तो इलावा आतवादियां दे वाकवाक ओवर ग्राउंड वरकरांदियां गतिवीदयां ते लगातार नज़र रखी जा रही है इस दो इलावा इलेक्ट्रोनिक निग्रानी वी वर्ती जा रही है पिछले हफ़ते फड़े गे टी आरेफ दे तिन मेंबरी मडियूल तो उस बारे कुझ सुरागवी प्राप्त किते गे ने वीरवार दो पहर पुलिस नो अपने सिस्टम तो पता लगा है कि महरान अपने कोज साथे नाल रामबाग इलाके विच एक कार विच कुम्रिया सी ख़वर दी पुष्टी हो गई है अते आतवादियां जां उना दे समर्थकां ते शाको ना होवे इसलिए पुलिस ने कोई नमा नाका नहीं लगाया पर पुलिस टीम नो पहलना वांग उथे तैनात रख्या गया सी हलाकी जम्मो कश्मीर पुलिस दी विशेश अपरेशन टीम दे मेंबर तैनात पुलिस वल विच सान कथी तोरते आतवादी एक नीले रांग दी कार विच सफरकारे सान पुलिस वल नाल मुठपेड विच ओ मारे गेने